नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो के में हम बात करने वाले हैं People_Development_and_Environment के PYQs के बारे में। ओके, जो कि आपके 2021 में पूछे गए। ओके, तो आज हम, अ, 15 क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं विथ एक्सप्लेनेशन। ओके, तो बने रहिए वीडियो के साथ। जितने भी बच्चे लाइव चैट में जुड़े हैं फटाफट से सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दे और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। ओके, तो चलिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। अगर आप UGC NET Paper - 1 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Aarti prajapati, जहां से आप इसके प्रिपरेशन कर सकते हो। यहां पर कंटेंट जो है वो आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। ओके, और एक्सप्लेनेशन जो है वो आपको हिंदी मीडियम में मिल जाएगी। ओके, और साथ ही साथ जो बच्चे ज-, गुजरात से हैं और जी सेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए गुजराती में, अ, सारे, अ, वीडियोस अवेलेबल हैं। तो जी सेट वाले बच्चे गुजराती मीडियम से जो भी बच्चे हैं, ओके, तो वो बच्चे भी यहाँ पर जुड़े और स-, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ओके, और अगर कोई बच्चा साइकोलॉजी से है, ओके, और UGC NET की जी सेट की प्रिपरेशन कर रहा है तो उन लोगों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Study of Psychology, तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, चलिए दोस्तों, अब की बार नेट जा रहे पार। ओके, जिन बच्चों का नेट हो चुका है, जेआरएफ का सपना है, उनके लिए अलग से लाइन है, अब की बार जेआरएफ पार। ओके, और स्पेशली मेरी ओर से अलग सी लाइन है, दम लगा के हईसा। ओके, रिजल्ट लाकर दिखाना है, पता है ना सबको। ओके, चलिए, तो जितने भी बच्चे लाइव चैट में जुड़े हैं फटाफट से ढेर सारे थम्स अप दे दीजिए। चलिए, और साथ ही साथ सभी लोग रेडी हो जाइए। Okay, People_Development_and_Environment जो है वो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक, मतलब कि पूरा का पूरा यूनिट ही है ना, वो बहुत ही मज़ेदार है। अगर आप उसको ना मतलब बहुत अच्छे से उसको समझते हो तो वो आपके लिए मतलब आपको बहुत ही आपका फेवरेट भी बन सकता है। ओके, चलिए रेडी, सभी बच्चे रेडी PYQs के लिए? और आंसर सभी को करना है आज। ओके, लाइव चैट में जितने भी बच्चे जुड़ेंगे वो सारे आंसर करेंगे, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो। ओके, क्योंकि गलत करोगे ना तो यहीं पर गलत करोगे, एग्जाम में गलती नहीं कर पाओगे। ओके, क्योंकि आपकी गलती आपको यहाँ पर ही मतलब आपको एहसास हो जाएगा कि हमने यहाँ पर गलती की है, और जब हमें एहसास होता है ना कि हमने गलती की है तो वो गलती आप दोबारा से नहीं कर पाते। ओके, क्लियर? चलिए सभी रेडी हो? रेडी स्टडी गो। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ओजोन का क्षरण करने वाला पदार्थ है? चलिए, ओजोन डिप्लेटिंग, अ, सब्सटेंस जो है, ओके, वो कौन सा मतलब कि, अ, सब्सटेंस है बताइए।
जो ओजोन का क्या कर रहे हैं, क्षरण कर रहा है। आप लोगों को पता होगा कि हमारे मतलब कि वातावरण के अंदर जो ओजोन का मतलब स्तर है वहां पर अभी एक छोटा सा छिद्र पहले दिख रहा था, अभी बड़ा होता जा रहा है, है ना, जिसकी वजह से क्या है सूर्य की जो पार क्या बोलते हैं, पार जामली किरणें बोलते हैं ना, अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती है वो क्या होती है, पृथ्वी पर आती है और पृथ्वी पर आकर क्या करती है, हमारे टेम्परेचर को बढ़ाती है, मतलब पृथ्वी के टेम्परेचर को बढ़ाती है, है ना। और जो कि वो मनुष्य के लिए, प्राणी के लिए, वनस्पति के लिए, सभी के, ओके, सभी के लिए क्या है, बहुत ही नुकसानकारक है। ओके, चलिए बताइए कौन सा एक ओजोन का क्षरण करने वाला पदार्थ है? Sulphur dioxide, methyl chloride, carbon dioxide या मीथेन? बताइए, सभी बच्चे आंसर करेंगे। ओके ओके, चलिए, तो यहाँ पर आंसर है मिथाइल क्लोराइड। क्या है? Methyl chloride, sorry wait, okay, तो second is the correct answer. अब यहाँ पर देखिए कौन कौन से ऐसे जो मतलब के सब्सटेंस है जो मतलब यहाँ पर क्या है, मतलब आ, ऐसे कौन कौन से है जो आ, आपके ओजोन का जो क्षरण करने वाले पदार्थ है। ओके, तो देखिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स तो है ही पहले ही, है ना, किसमें से निकलता है आप लोगों को पता होना चाहिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स बताओ, सीएफसी किसमें से निकलता है? रेफ्रिजरेटर में से निकलता है, है ना। सबसे ज्यादा हम एसी या फिर रेफ्रिजरेटर है, ओके, कूलर है, उसका यूज करते हैं, वहां से सबसे ज्यादा रेफ्रिजरेटर में से निकलता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ओके, हेलोन हो गया, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया, मिथाइल क्लोरोफॉर्म हो गया। ओके, उसके बाद है हाइड्रोब्रोम हाइड्रोब्रोम फ्लोरोकार्बन्स, ओके, और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, फिर मिथाइल ब्रोमाइड हो गया, ब्रोमोक्लोरा क्लोरोमीथेन हो गया। ओके, तो ये सारे के सारे भी क्या है, मतलब कि ओजोन का क्षरण करने वाले पदार्थ है। ओके, अब देखो यहाँ पर C F C S and H C F C S जो है ना वो रेफ्रिजरेटर एंड एयर कंडीशनर में से निकलता है। Okay, H C F S C जो है वो एंड हेलोन जो है ना फायर फायर जो होती है ना अग्निशामक यंत्र होते हैं वहां से भी निकलते हैं। ओके, फॉर्म में से सी एफ सी एस भी निकलता है, H C F C S से भी निकलता है। Okay, C F C S and H C F C S जो है वो एरोसोल में से भी निकलता है। ओके, एरोसोल प्रोपेलेंट जो होता है उसी के अंदर से भी निकलता है। मिथाइल ब्रोमाइड जो होता है वो फुमिगेशन ऑफ सॉइल जो मिट्टी होती है, ओके, उसके फुमिगेशन, फिर स्ट्रक्चर एंड उसकी जो भी मतलब गुड्स जो होते हैं, ओके, उनका इम्पोर्टेड एंड एक्सपोर्टेड, ओके, इनमें से ये सारे निकलते हैं। क्लियर? तो बस यहाँ पर आपको ये सारे याद रखने हैं, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू लगाइए। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा स्रोत सौर ऊर्जा का रूप नहीं है, मतलब कि सोलर पावर का रूप नहीं है। बताइए कौन सी ऐसी एनर्जी है जो क्या है भाई सोलर पावर का रूप नहीं है, बताइए, उसका सोर्स नहीं है, सोलर पावर का सोर्स नहीं है, बताइए। टीडल पावर, ओके, फिर विंड पावर और फिर कोयल, ओके, और हाइड्रो पावर। कोल का मतलब होता है कोयला। चलिए इसका आंसर करिए सभी बच्चे, फटाफट से आंसर करेंगे सभी बच्चे। ओके ओके चलिए, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा, कोयला is the correct answer. Okay, कोयला, ओके, कोल जिसको बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं, इसको एक्सप्लेनेशन इसलिए लगाइए कि ताकि आपको समझ में आ जाए। ओके, देखो सौर ऊर्जा जो होती है, सोलर एनर्जी जो है ना, वो सूरज से निकलने वाला विकिरण है। ओके, मतलब रेडिएशन है, सोलर में सन में से निकलने वाला रेडिएशन है, जो क्या करता है, गर्मी पैदा करता है, हीट प्रोड्यूसिंग करता है। ओके, रासायनिक प्रतिक्रिया करता है, केमिकल रिएक्शंस मतलब रासायनिक प्रतिक्रिया करने या फिर बिजली पैदा करने में वो क्या होती है, सक्षम होती है। मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी जो है उसको जनरेट करना है या फिर केमिकल जो रिएक्शन होता है ओके, उसके लिए ये क्या होता है, सोलर एनर्जी का यूज किया जाता है। मतलब कि उसके अंदर उतनी आ, क्या बोलते हैं, क्षमता होती है। ओके, कोयले को एक गैर नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोत के रूप में वर्गीकृत किया गया है। देखो अब यहाँ पर क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं। ओके, तो ये क्या है, नॉन रिन्यूएबल क्या है, एनर्जी। ओके, कोयला, कोयल जो है ना, मतलब कि कोयल मतलब कोयला, ओके, कोयला जो है ना वो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब क्या होता है कि वो मतलब कि जल्दी से रिन्यू हमें दोबारा से प्राप्त नहीं होती है, है ना, दोबारा से जल्दी से प्राप्त नहीं होती है, उसको बनने में मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, बहुत ज़्यादा साल लग जाते हैं, बरसों के बरसों बीत जाते हैं। ओके, तो इसीलिए उसको नॉन रिन्यूएबल बोलते हैं। ओके, जैसे कि सोलर है, ओके, तो यहाँ पर सोलर पावर जो है ना, सोलर एनर्जी है, वो मतलब कि रिन्यूएबल है, क्योंकि वो मतलब कि सूर्य में से मिलती है हमें, है ना। तो मतलब सूर्य तो कभी मतलब कि वो थोड़ी ना मतलब ख़त्म होने वाला है, नहीं ख़त्म होने वाला। तो वहाँ से मिलने वाली जो एनर्जी है वो भी तो मतलब हमें मिलती रहेगी, है ना। पवन है, ओके, तो पवन क्या होता है, विंड जिनको बोलते हैं, तो वो मतलब चलता ही रहता है, है ना, वो तो रुकने वाला नहीं, ख़त्म होने वाला नहीं, है ना। तो इसी तरीके से ऐसी जो भी मतलब सोर्सेस हैं जो जो जिसका रिन्यूएबल अवेलेबल मतलब कि पॉसिबल है, मतलब हमें मतलब वो ख़त्म हो भी जाता है तो फिर से दोबारा से भी मिल जाता है हमें। ओके, लेकिन कोयल जो अगर मान लो कि कोयल जैसी चीज़ें होती है वो अगर ख़त्म हो जाती है तो फिर मतलब उसको बनने में बहुत ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है। ओके, इसी वजह से आप लोगों ने देखा होगा बीच में भी गवर्नमेंट में भी बोल दिया था कि भाई अब बिजलियों को बिजलियों पर क्या लगाया जाएगा, काप लगाया जाएगा, मतलब कि उसको कट करके बिजली दी जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि अब कोल की मतलब कि कोल जो है ना वो मतलब ख़त्म होने आया है, है ना, मतलब कि वो बहुत कम होने लगा है, तो उसी वजह से अब बिजली को भी मतलब काटने की बात हो रही है, है ना। ओके, क्योंकि इसे बनने में लाखों वर्ष लगते हैं, यही बात मैंने बताई। कोयले कोयले में पौधों द्वारा संग्रहित ऊर्जा होती है। ओके, कोयला किसमें से बनता है? जैसे कि पौधे होते हैं ना, उसके उसमें से ही ये कोयल बनते हैं। ओके, कोयल जो होता है ना वो किसमें से बनते हैं? जो पौधे होते हैं ना उसी में से बनते हैं। तो पौधों द्वारा जो पौधों ने जो ऊर्जा एनर्जी जो संग्रहित की हुई होती है, है ना, स्टोर की हुई होती है, उसी स्टोर की हुई ऊर्जा जो है ना वो कोयले के अंदर होती है, जो सैकड़ों लाखों साल पहले दलदली जंगलों में रहती थी। ओके, पहले मतलब लाखों सैकड़ों लाखों साल पहले की बात है। ओके, जो जंगलों में क्या थी, ये एनर्जी रहती थी पौधों के अंदर। ओके, अब वो क्या हो गई है, फिर लाखों वर्षों से गंदगी और चट्टान की परतों ने पौधों को ढक रखा है। ओके, अब देखो लाखों वर्षों की जो गंदगी हो गई, चट्टानें आ गई है, परतें आ गई, चट्टानों की जो परतें आ गई, ओके, तो उन्होंने क्या कर दिया, पौधों को ढक रखा है। परिणामी दबाव और गर्मी ने पौधों को उस पदार्थ में बदल दिया जिसे हम कोयला बोलते हैं। ओके, मतलब कि वो कोयला में ट्रांसफर हो गए। जो पौधे थे ना, मतलब कि बहुत पुराने आ, मतलब कि बहुत लंबे टाइम से जो पौधे दबे हुए थे, ओके, तो वो दबे हुए मतलब कि चट्टानों की परतों के अंदर दबे हुए थे, है ना, गंदगी में दबे हुए थे, तो वो पड़े पड़े मतलब सड़ गए, यही बोलते हैं, है ना। फिर जीवाश्म होते हैं। ओके, जीवाश्म मतलब कि जो मनुष्य होते हैं, हमारे जो हड्डियाँ होती है, है ना, वो भी, या प्राणियों की जो हड्डियाँ होती है तो वो भी पड़ी पड़ी सड़ी, पड़ी पड़ी क्या होती है, सड़ जाती है ना। पहले के टाइम पे क्या था, जमीन के अंदर उसको डाट दिया जाता था, है ना। अभी के टाइम पे तो हमारे मतलब हिंदू रिवाजों के अनुसार अगर हम चलते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि जो बॉडी होती है, है ना, उसको जला दिया जाता है, है ना। पहले के टाइम पे क्या था, जमीन में, जमीन के अंदर गड्ढा खोद के वहाँ पर मतलब कि दबा दिया जाता था, है ना। तो वो क्या थी, वो हड्डियाँ पड़ी पड़ी क्या हो गई, वो मतलब सड़ी और वहां से उनमें से ये कोयला बना है। ओके, समझ आ गया ना कोयले की परिभाषा। कोयले में अन्य जीवाश्म ईंधन जैसे तेल और गैस की तुलना में अधिक कार्बन होता है। कोयले के अंदर क्या होता है, अन्य जो भी जीवाश्म ईंधन है जैसे कि तेल है, गैस है, ओके, उससे क्या होता है, अधिक कार्बन उसके अंदर होता है, जिसके परिणाम स्वरूप जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। अगर कोयले को हम जलाते हैं ना तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, तो ये भी याद रखना है आपको। ओके, इसलिए कोयला किसी भी अन्य ऊर्जा स्रोत की तुलना में जलवायु परिवर्तन में अधिक योगदान देता है। मतलब कि आ, हम बात करें जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, उसके अंदर सबसे ज्यादा योगदान किसका है, कोयला का है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का जो प्रमाण है वो बढ़ता जा रहा है, है ना, ऑक्सीजन का प्रमाण है वो कम होता जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, उसकी सबसे ज्यादा उसका मतलब उसके अंदर योगदान किसी का रहा है तो वो किसका है, कोयला का है। ओके, इसीलिए कोयला और कोयला सौर ऊर्जा का एक रूप नहीं है। ओके, मतलब कि वो सूरज से मिलने वाला नहीं है, मतलब सूरज से, सूर्य की मतलब जो गर्मी होती है उससे वो नहीं बनता है। ओके, समझ आया ना कोयला किससे बनता है। ओके, वहीं से आपका आंसर बन जाता है, क्लियर। आप देखो ज्वार, जिसको टाइड्स बोलते हैं, ओके, ज्वार चंद्रमा और सूर्य और पृथ्वी के घूर्णन द्वारा, ओके, जो भी चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी का जो घूर्णन होता है, ओके, उसके द्वारा लगाए गए जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है ना, उसके संयुक्त प्रभाव के कारण ये क्या होता है, टाइड, टाइड्स होता है। ओके, तो टाइड्स सबको पता चल गया, सूर्य से रिलेटेड है। ओके, चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी, चंद्रमा और पृथ्वी का जो घूर्णन होता रहता है, है ना, तो उसी की वजह से क्या है ये मतलब कि जो गुरुत्वाकर्षण बलों पर जो संयुक्त प्रभाव पड़ता है उसका, ओके, तो उसी की वजह से टाइड्स बनता है, उसको ही टाइड्स बोलते हैं। क्लियर। तो मतलब वो इफेक्ट नहीं कर रहा है हमें, मतलब कि वो सूर्य में से ही मतलब कि उसका क्या है जो इफेक्ट हो रहा है ना, संयुक्त रूप से कंबाइंड इफेक्ट हो रहा है, उसी की वजह से वो मतलब कि उसका क्या बोलते हैं वो उत्पन्न होता है। ओके, विंड पावर की बात करते हैं तो विंड पावर जो है वो ऊर्जा रूपांतरण का एक रूप है जिसमें टरबाइन हवा की गतिज ऊर्जा को, देखो यहाँ पर क्या होता है कि जिसमें टरबाइन जो होता है ना वो हवा की जो गति जो ऊर्जा होती है, ओके, उसको किसमें ट्रांसफर करती है, उसको आ, यांत्रिक या विद्युत ऊर्जा में ट्रांसफर करती है, परिवर्तित करती, कन्वर्ट करती है। ओके, जिसका उपयोग हम क्या करते हैं, बिजली के लिए किया जा सकता है। ओके, आप लोगों को पता होगा कि जो विंड पावर होती है ना उसकी यहाँ पर ऐसे पंखे लगाए होते हैं। ओके, ऐसे, ऐसे इस तरीके के। ओके, और ये, ये जैसे मान लो ये विंड पावर है। ओके, अब ये विंड पावर है ना, तो खुले खुले विस्तारों में इसको लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि खुले विस्तारों में जो हवा होती है ना वो तेज चलती है। ओके, उसी वजह से यहाँ पर क्या होती है, ये ना घूमती रहती है, ये जो पंखियाँ होती है ना वो क्या है, घूमती रहती है, और उसी वजह से यहाँ पर एनर्जी मिलती है, ओके। और जो मतलब वो गति करती है, गतिज ऊर्जा मतलब गति करती है ना, उस गति करने वाली ऊर्जा को, एनर्जी को हम किस में कन्वर्ट करते हैं, यांत्रिक ऊर्जा में, या तो फिर हम उसको बोलते हैं भाई इलेक्ट्रिक एनर्जी के अंदर हम क्या करते हैं, उसको कन्वर्ट कर लेते हैं, ओके। आप लोगों ने देखा होगा, अगर आपने कहीं नहीं देखा तो हम मैं बताती हूँ, हमारे यहाँ कच्छ का जो विस्तार है ना, वहाँ पर बहुत सारी मतलब कि ये जो विंड पावर है ना, बहुत सारी विंड पावर वहाँ पर लगी हुई है, ओके। और वहाँ पर घरों में जो बिजलियाँ भी आती है ना, तो इसी विंड पावर की वजह से सभी घरों में बिजलियाँ होती हैं, ओके। तो ये क्या हुआ, बिजली हो रही है मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहाँ से मिल रही है, ओके। उसके बाद है जल विद्युत की बात करते हैं, हाइड्रो पावर की बात करते हैं, जो पानी में मतलब कि टरबाइन लगाया जाता है ना पानी के अंदर और उनमें से बिजली पैदा की जाती है। जहाँ पर पानी का सोर्स ज़्यादा होता है वहाँ पर ये हाइड्रो पावर लगाया जाता है, ओके। और उन्हीं में से क्या होता है, एनर्जी प्राप्त की जाती है, ओके। तो विद्युत, जल विद्युत या पन बिजली जिसको बोलते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जिसको बोलते हैं, ओके। अक्षय ऊर्जा के सबसे पुराने और सबसे बड़े स्रोतों में से एक है जो बिजली पैदा करने के लिए बहते पानी के प्राकृतिक प्रवाह का उपयोग करता है, क्लियर। तो ये सारे के सारे आपके क्या है आंसर यहाँ पर, tides power, wind power, hydro power, ये सारे यहाँ पर सॉरी क्वेश्चन आ गया, ओके वेट, ओके। तो ये सारे क्या है आपके सोलर पावर के आ, मतलब के रूप है, ओके। और नहीं है कौन सा नहीं है भाई, कोल जो है ना, कोयला वो नहीं है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लगाओ, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा उत्तरोत्तर बढ़ती रहती है, मतलब कि ऐसे कौन सी मतलब कि प्राकृतिक नेचुरल जो हैजार्ड्स है, ओके, वो क्या है मतलब बढ़ती ही रहती है। प्राकृतिक जो भी आपदा है, ओके, तो वो क्या है, मुसीबतें बढ़ती ही रहती है और उसमें अधिकाधिक लोग लोग क्या करते हैं, जान गंवाते हैं। अब इसका एग्जाम्पल आपको पता ही होगा, वैसे वो प्राकृतिक आपदा तो नहीं थी, ओके, लेकिन फिर भी हम उसको ये बोल सकते हैं कि भाई प्राकृतिक आपदा की तरह ही थी, उत्तरोत्तर बढ़ती गई, उसमें बहुत सारे लोगों की जान गई, है ना, यस, कोरोना में, यस। तो यहाँ पर देखो अर्थक्वेक होती है भाई, अर्थक्वेक इतनी मतलब उत्तरोत्तर नहीं बढ़ती, ओके। वॉल्केनिक एरुप्शन मतलब कि ज्वालामुखी विस्फोट, वो भी उत्तरोत्तर नहीं बढ़ते, है ना। स्ट्रॉन्ग तूफान बढ़ते लेकिन इतने मतलब इतने नहीं बढ़ते, ओके। लेकिन महामारी जो है ना, एपिडेमिक महामारी जो है वो उत्तरोत्तर बढ़ती जाती है, ओके, और उसमें अधिकाधिक लोग जो है वो जान गंवाते हैं, ओके, क्लियर। चलिए तो यहाँ पर क्या आएगा, third is the correct answer, okay.
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर लगाइए। अगेन क्वेश्चन नंबर फोर आया, चलो जी कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर लगाइए। भारत सरकार की पर्यावरणीय कार्य योजना के संदर्भ में N M S H E निम्नलिखित में से किसका संक्षिप्त मतलब कि उसका स्टैंड फॉर बताओ, किसका स्टैंड है? N M S H E का फुल फॉर्म बताना है आपको, क्या है? National mission on solar hydro energy, national mission on sustaining Himalayan ecosystem, national mission on sustainable hydrogen energy and national mission on survey of Himalaya ecosystem. बताइए क्या होगा इसका आंसर, फुल फॉर्म बताना है। सभी बच्चे आंसर करें, फटाफट करना है आंसर, ओके, लेकिन गलत नहीं करना। ओके, क्या आएगा answer? Yes, second is the correct answer. Okay, national mission on sustaining Himalaya ecosystem. Okay, अब ये क्या है? हिमालय परिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन, ओके, नेशनल मिशन जो है वो जून 2010 में शुरू किया गया था। इसे 2014 में केंद्र सरकार से औपचारिक मंजूरी मिली थी। ओके, केंद्र सरकार से कैसी मंजूरी मिली थी? औपचारिक रूप से फॉर्मल अप्रूवल उनको मिला था। ओके, और हिमालय क्षेत्र में इक्यावन मिलियन लोग पहाड़ी कृषि का अभ्यास करते हैं और कमजोर रहते हैं। ओके, हिमालयी परिस्थिति तंत्र भारतीय भूभाग की परिस्थिति की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। ओके, हमारी जो बॉर्डर है वो हिमालय से, यहाँ पर अगर आपने ये हिस्सा देखा होगा हमारे भारत का, ओके, ये वाला हिस्सा, ओके, ये वाला, ओके, तो ये वाला अगर हम बात करें कि ये नॉर्थ से लेकर ये आ, जो पूर्व का हिस्सा है, ओके, तो ये हिस्सा है वो हमारा हिमालय हिस्सा है। ओके, और ये हमारे मतलब कि हमारे भूभाग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, है ना, वरना हमारी जो चीन है वो हमारी ज़मीन वैसे भी ले लेता है ना, तो इसकी रक्षा, ये हिमालय की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है, है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर हिमालय पारिस्थितिकी तंत्र भारतीय भूभाग की परिस्थिति की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। और अब यह जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभाव के प्रति संवेदनशील। अब क्या हो रहा है पता है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, तो हिमालय पर जो भी मतलब कि बर्फ है ना वो अब पिघलने लगा है और कहाँ की ओर आ रहा है, समुद्र की ओर आ रहा है। ओके, हिमालय से जो बर्फ है वो पिघलने लगा है और आ कहाँ रहा है, समुद्र की ओर आ रहा है। ओके, तो इसी वजह से हमें यहाँ पर उसकी रक्षा करना क्या हो गया है भाई, अनिवार्य हो गया है। ओके, और इसी के लिए यहाँ पर नेशनल मिशन बनाया गया था जिसका नाम था national mission on sustaining Himalayan ecosystem. Okay, clear. चलिए ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव लगाइए। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि निम्नलिखित में से किन प्रदूषकों का प्रतिकूल प्रभाव मनुष्य के स्वास्थ्य और जलवायु परिवर्तन पर पड़ता है, बताइए। Human health and human health पर इसका मतलब कि क्या हो रहा है, इफेक्ट हो रहा है, बताओ। एंड साथ ही साथ क्लाइमेट चेंज पर भी इफेक्ट हो रहा है। ऐसे कौन कौन से प्रदूषक है बताओ, कौन से पॉल्यूटेंट्स हैं। सभी बच्चे आंसर करेंगे और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। ओके प्लीज। ओके चलिए, तो I hope I hope पहले हम पहले इसको देख लेते हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर जो पॉल्यूलेंट्स जो है, ओके, यहाँ पर पॉल्यूलेंट्स की बात करते पहले इसको आंसर हम देख लेते हैं, उसके बाद में आपको समझाते हैं इसको। ओके, तो यहाँ पर आंसर है बी और सी, मतलब कि पर्टिकुलेट पर्टिकुलेट मैटर एंड आपका आएगा ओजोन। ओके, ये दोनों जो है वो प्रदूषक क्या है। ओजोन वाला तो मैंने आपको वैसे भी पढ़ाया था किसमें, क्योटो प्रोटोकॉल में, है ना, तो वहीं पर से आप, सॉरी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में। ओके, ओजोन जो है वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से रिलेटेड है और क्योटो प्रोटोकॉल जो है ना वो आपके ग्रीन हाउस गैसेस से रिलेटेड। ओके, तो ये आपको याद रखना है। ओके, क्योटो प्रोटोकॉल, ओके, वो किससे है, green house, okay, green house gases से। ओके, और जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ना, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ओके, वो किससे संबंधित है, वो ओजोन से है। ओके, क्लियर। चलो, तो यहाँ पर देखो ओजोन और पर्टिकुलेट मैटर जो है ना वो दोनों के दोनों क्या है, हमारे मतलब कि हमारे स्वास्थ्य के लिए भी, मतलब कि हमारे स्वास्थ्य पर भी इफेक्ट करता है, साथ ही साथ जलवायु परिवर्तन पर भी इफेक्ट करता है। ओके, अब इसको समझते हैं क्या है सारी चीजें।
ओके, पहले बात करते हैं पॉल्यूलेंट्स की बात करते हैं। ओके, तो सार्वजनिक स्वास्थ्य चिंता के सबसे मजबूत सबूत वाले प्रदूषकों में पार्टिकुलेट मैटर पीएम जिसको बोलते हो, ओके, पार्टिकुलेट या फिर पर्टिकुलेट जो भी बोलो, ओके, उसका पार्टिकुलेट जो मैटर है जिसको हम पीएम बोलते हैं, एक ये है। फिर कार्बन मोनोऑक्साइड है, याद रखना है आप लोगों को, ओके, कार्बन मोनोऑक्साइड है सीओ, फिर ओजोन है ओ थ्री, ओके, ओजोन का यहाँ पर ये नाम भी याद रखो, सीओ जो है ना वो किसका है, कार्बन मोनोऑक्साइड का है। ओजोन जो है ना वो ओ थ्री से है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो एनओ टू है, ओके, फिर सल्फर डाइऑक्साइड एसओ टू, ये सारे के सारे क्या करते हैं, सार्वजनिक रूप से स्वास्थ्य चिंता के सबसे मजबूत मतलब कि सबूत वाले प्रदूषक है, ओके, मतलब सबसे ज्यादा स्वास्थ्य को इफेक्ट करने वाले ये सारे प्रदूषक है, ओके। इन विभिन्न प्रदूषकों के अल्पकालिक और दीर्घकालिक संपर्क दोनों के परिणाम स्वरूप स्वास्थ्य समस्याएं रहती है, ओके। कभी-कभी क्या होती है, शॉर्ट टर्म के लिए वो समस्या आती है, कभी-कभी क्या होती है लॉन्ग टर्म के लिए भी समस्या आ जाती है, ओके। कुछ प्रदूषकों के लिए ऐसी कोई सीमा नहीं है जिसके नीचे कोई प्रतिकूल प्रभाव ना हो, ओके। कुछ की तो ऐसी सीमा ही नहीं है कि जिसका कोई प्रतिकूल प्रभाव ही ना हो, ओके। चले उसके अंदर सबसे पहले पीएम को देखते हैं। पीएम मतलब कि हमारे श्री नरेंद्र भाई मोदी नहीं, लेकिन पर्टिकुलेट मैटर की बात हो रही है। पर्टिकुलेट मैटर जो है वो एक शब्द है जिसका उपयोग इनहेलेबल, ओके, इनहेलेबल कणों का वर्णन करने के लिए किया जाता है, जो sulphate, nitrate, okay, ammonia, sodium chloride, black carbon, mineral dust या पानी से बने होते हैं, ओके। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक शब्द है पर्टिकुलेट मैटर, ये शब्द है एक प्रकार का, ओके, जिसके अंदर ये सारे मतलब कि जो भी सल्फेट, नाइट्रेट है, ओके, अमोनिया है, सोडियम क्लोराइड है, ब्लैक कार्बन है, मिनरल डस्ट है या पानी है, ओके, उससे बनने वाले जो इनहेलेबल कण है उसका वहां पर वर्णन किया जाता है। क्लियर। उसके बाद बात करते हैं कि पीएम फेफड़ों में गहराई से प्रवेश करने और रक्त प्रवाह में प्रवेश करने में सक्षम है, ओके। वो फेफड़ों के अंदर हमारा जो मतलब फेफड़े होते हैं ना, उसके अंदर वो क्या करते हैं, घुस जाते हैं, ओके। और फिर रक्त प्रवाह मतलब हमारा जो ब्लड स्ट्रीम होता है उसमें भी प्रवेश करने में वो सक्षम होते हैं, ओके। जहाँ यह कार्डियो वैस्कुलर मतलब कि जिसको इस्केमिक हृदय रोग बोलते हैं, ओके, सेरेब्रोवास्कुलर जिसको स्ट्रोक बोलते हैं, और श्वसन प्रभाव पैदा कर सकते हैं, ओके। तो ये इस टाइप की यहाँ पर क्या है, ये मतलब कि ए, एक प्रकार के रोग यहाँ पर पैदा करते हैं, ओके, डिसीज पैदा करते हैं, ओके। अब लंबे समय तक और अल्पकालिक पार्टिकुलर मैटर एक्सपोजर हृदय और श्वसन रोगों से रुग्णता और मृत्यु दर से जुड़ा हुआ है, ओके। मतलब कि यहाँ से आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि पर्टिकुलर मैटर जो है उससे संबंधित मतलब कि डिसीज को मतलब वो बॉडी के कौन से पार्ट को इफेक्ट इफेक्ट करता है? तो एक तो हमारे हार्ट को इफेक्ट करता है, साथ ही साथ हमारी श्वसन श्वसन को, तंत्र को भी क्या करता है, इफेक्ट करता है। मतलब कि यहाँ से हृदय संबंधित रोग होते हैं, श्वसन संबंधित रोग रोग होते हैं, ओके, और मृत्यु से उससे उससे रिलेटेड जो मृत्यु होती है उससे भी ये जुड़ा हुआ होता है। क्लियर? चलें उसके बाद आते हैं ओजोन की बात करते हैं, ओके, यहाँ पर ये लिख देना, ओके, ओजोन। अब ओजोन की बात करते हैं तो ओजोन आप लोगों को बताएं, जिस तरीके से मान लो ये हमारी पृथ्वी है, ओके, ये पृथ्वी है, उसके ऊपर यहाँ पर एक परत बनी है ओजोन की, एक लेयर बना है किसका, ओजोन का, ओके। अब ये ओजोन जो है ना वो मतलब कि सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट जो भी किरणें हैं, ओके, अल्ट्रावायलेट जो आ, उसके किरण है उसको यहाँ पर पृथ्वी पर आने से रोकती है, ओके। यहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ से ही वापस चली जाती है सूर्य की किरणें। कुछ सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आती है लेकिन वो भी उनमें से भी कुछ क्या हो जाती है, वापस चली जाती है, ओके, कुछ ही उसके पृथ्वी के अंदर चली जाती है। अब क्यों? क्योंकि ये ओजोन लेयर है ना वो क्या कर रहा है, पृथ्वी की रक्षा कर रहा है, ओके। लेकिन अब क्या हुआ कि यहाँ पर एक छोटा सा छिद्र देखने को मिला था। अब ये चित्र ना बड़ा होता जा रहा है बिकॉज हम एसी का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, रेफ्रिजरेटर का बहुत ज़्यादा यूज़ करता है करते हैं, ओके। और उनमें से निकलने वाला जो सी एफ सी है और H H C F C S जो है उसी की वजह से यहाँ पर ये जो परत है ना, ये लेयर है ना, वो टूटने लगा है, ओके। तो इसी वजह से यहाँ पर ये ओजोन की बात है। तो स्मॉग के लिए ग्राउंड लेवल ओजोन एक महत्वपूर्ण योगदान करता है, ओके। यह वाहनों और उद्योग द्वारा उत्सर्जित नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे प्रदूषकों के साथ फोटोकेमिकल प्रतिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप बनता है, ओके। अब ये जो होता है ना वो किससे बनता है, तो वाहनों और जो उद्योग होते हैं उसके द्वारा जो उत्सर्जित किए जाते हैं नाइट्रोजन ऑक्साइड होते हैं ना, उसके जैसे प्रदूषकों के साथ फोटोकेमिकल प्रतिक्रिया जो होती है उसके परिणाम स्वरूप ये बनता है, ओके। ओजोन की प्रकाश रासायनिक प्रकृति के कारण धूप के मौसम में उच्चतम स्तर देखे जाते हैं, ओके। धूप के मौसम में भी हम हाई लेवल का मतलब कि स्तर हमें देखने को मिलता है, ओके। और उसके बाद देखो अत्यधिक ओजोन एक्सपोजर सांस लेने में कठिनाई पैदा करता है। अब देखो ज़्यादातर ओजोन एक्सपोजर होगा, ओके, तो उससे क्या होगा, हमें सांस लेने में तकलीफ पड़ेगी, ओके। अस्थमा के हमलों को ट्रिगर कर सकता है। अस्थमा जैसे होते हैं ना जिसको मतलब कि सांस लेने में तकलीफ पड़ती है, आप लोगों ने बहुत सारे मूवी में देखा होगा कि एक पंप लेकर पंप पंप से मतलब कि वो आ, उसके अंदर पाउडर रखा हुआ होता है और पंप से वो पाउडर जब पर्सन लेता है तब जाके उसकी सांसों में मतलब कि उसका जो सांस है वो नॉर्मल हो जाता है, वरना वो सांस ही नहीं ले पाता है, है ना। ऐसे बहुत सारे मूवी के अंदर दिखाते हैं। ओके, फेफड़ों के कार्य को ये क्या करता है, कम कर देता है। ओके, और फेफड़ों की बीमारी का ये कारण बन जाता है। क्लियर, ओजोन जो है वो क्या है, फेफड़ों की बीमारी का ये कारण बनता है। क्लियर, चलिए नाइट्रोजन ऑक्साइड की बात करते हैं तो सॉरी डाइऑक्साइड की बात करते हैं। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो एक मजबूत ऑक्सीडेंट है जो पानी में घुलनशील और लाल भूरे रंग में होता है। ओके, पानी के अंदर, पानी में जो घुलनशील होती है, ओके, और जो लाल भूरे रंग होते हैं उसके अंदर होता है। एन टू, एन ओ टू दहन प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होता है। ओके, और जैसे कि दहन की जो प्रक्रिया होती है ना उसमें से ये क्या होता है, निर्मित होता है, जैसे कि हीटिंग, फिर परिवहन, बिजली उत्पादन, ओके, उनमें से ये नाइट्रोजन ऑक्साइड डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है। ओके, मीथेन की बात करते हैं तो एक महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है मीथेन। ओके, याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके, मीथेन क्या है, एक ग्रीन हाउस गैसेस है। ओके, उसके अंदर ये सम्मिलित है। टोटल छः ग्रीन हाउस गैसेस के अंदर छः गैसेस का समावेश होता है, उसमें से एक है आपका मीथेन। ओके, यह ओजोन के निर्माण में क्या होता है, सहायता करता है। साधारण स्टव, खुली आग या बत्ती के लेप में बायोमास, जैव ईंधन है, जीवाश्म ईंधन का अधूरा दहन होता है। ओके, तो उसी से वो क्या होता है, मीथेन का उत्सर्जन होता है। ओके, उसके बाद देखो कार्बन मोनोक्साइड की बात करते हैं तो कार्बन मोनोक्साइड क्या है, एक जहरीली गैस है। कार्बन मोनोक्साइड क्या है, जहरीली गैस है जो रंगीन है, मतलब कि वो उसका कोई कलर नहीं है, उसका कोई गंध भी नहीं, उसका कोई स्वाद भी नहीं कार्बन मोनोक्साइड का। ओके, और कार्बन युक्त ईंधन जैसे कि लकड़ी हो गई, गैसोलीन हो गया, लकड़ी का जो कोयला हो गया, ओके, फिर प्राकृतिक गैस हो गई और मिट्टी के तेल के अधूरे दहन से ये उत्पन्न होती है। क्लियर, चलिए तो यहाँ पर आपको पता चल गया ना आंसर क्या आएगा आपका, प-, जो पर्टिकुलेट जो मैटर है और ओजोन है, ये दोनों के दोनों क्या है, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही मतलब कि नुकसानकारक है, उसको प्रभावित करते, प्रतिकूल प्रभाव देता है। ओके, चलिए उसके बाद है question number six. Question number six कह रहा है स्टेटमेंट वन है, ध्वनि प्रदूषण का प्रतिकूल प्रभाव व्यक्ति की श्रवण शक्ति के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य पर भी पड़ता है। ओके, क्या सही है गलत है बताओ। और स्टेटमेंट टू है, मानवीय अवधारणा ध्वनि स्तर के संबंध में रैखिक है, बताइए, लीनियर है, बताओ भाई इसका आंसर, सभी बच्चे आंसर करेंगे इसका।
यस, तो पहला वाला तो सही है, बिल्कुल सही बात है, है ना, क्योंकि ध्वनि प्रदूषण से क्या होती है, हमारी जो श्रवण की शक्ति होती है वो कम हो जाती है, आप लोगों को पता होता है ना, तो बहरे बन जाते हैं लोग, है ना। तो किसकी वजह से ज़्यादा ध्वनि का प्रदूषण होता है, उसी की वजह से। और स्टेटमेंट टू कह रहा है कि मानवीय अवधारणा जो ध्वनि स्तर के संबंध में रैखिक है, मतलब कि समान रूप से चल रही है। मुझको मतलब कि यहाँ पर देखो बहुत ज़्यादा लाउड है, लाउड मतलब कि आवाज़ हो रही है, तो उससे मान लो कि मेरे कान में तकलीफ हुई तो दूसरे के कान में भी तकलीफ होगी, तीसरे के कान में भी, मतलब कि उसकी भी श्रवण शक्ति कम हो जाएगी, इसकी भी कम हो जाएगी। ऐसा तो नहीं है ना हर एक ही मतलब कि आ, आ, किसी को मतलब कि बहुत लाउड में रहना मतलब उनको पसंद होता है तो उनको मतलब इतना इफेक्ट नहीं भी होता है, और सभी के अंदर इफेक्ट एक समान रूप से नहीं हो रही है ना। तो स्टेटमेंट टू जो है ना वो आपका गलत है, लेकिन स्टेटमेंट वन है वो आपका क्या है, सही है। ओके, तो यहाँ पर देखो आ, यहाँ पर बोथ नहीं आएगा। ओके वेट, इसको देख लेते हैं। ओके, यहाँ पर ना स्टेटमेंट थोड़ा सा उलट सुलट हो गया है। यहाँ पर क्या आएगा, सेकंड वाला जो है ना वो मतलब कि पहला वाला ट्रू है और सेकंड वाला फॉल्स है। ओके, इसको थोड़ा सा ठीक कर लेना, ऊपर नीचे हो गया ना इसी वजह से। ओके, ये ऊपर नीचे हो गया है तो इसकी इसी वजह से थोड़ा सा इसको ठीक कर लेना। इसका आंसर क्या आएगा आपका, स्टेटमेंट वन है वो आपका क्या है भाई, वो करेक्ट है, लेकिन स्टेटमेंट टू है ना वो फॉल्स है। ओके, वो रेखिक नहीं होता है। क्लियर, चलिए उसके बाद देखो question number seven. Question number seven है, निम्नलिखित में से कौन सा देश 30 गीगावाट की क्षमता वाले विश्व के सबसे बड़े और सौर वायु ऊर्जा उद्यान की स्थापना की प्रक्रिया में संलग्न है? बताइए इनमें से कौन सा देश है जो 30 गीगावाट की क्षमता वाले विश्व के सबसे बड़े सौर वायु ऊर्जा उद्यान की स्थापना की प्रक्रिया में संलग्न है? बताओ। Large integrated solar wind energy park की स्थापना के लिए, स्थापना की जो प्रोसेस है उसके अंदर वो संलग्न है। बताओ कौन सा country? China, India, Australia, Saudi Arabia. Okay, तो यहाँ पर आंसर आएगा आपका इंडिया। ओके, अब देखो C O P twenty six, COP twenty six. Okay, तो कॉप ट्वेंटी सिक्स के अंदर आ, क्या था, भारत ने 2030 तक 500 गीगावाट स्थापित गैर जीवाश्म ऊर्जा, ओके, नॉन फॉसिल एनर्जी की बात की थी, उसको हासिल करने का संकल्प लिया था। कितनी? 500 गीगावाट की। ओके, अब प्रधानमंत्री जो हमारे नरेंद्र जी, मतलब नरेंद्र भाई मोदी जी है, उन्होंने दिसंबर 2020 में इस परियोजना की आधारशिला रखी थी। ओके, ये वाली जो आगे वाली जो योजना बनाई है ना, लार्ज इंटीग्रेटेड सोलर वाली, ओके, तो उस योजना की आधारशिला रखी थी उन्होंने, और जिसमें 30 गीगावाट बिजली या 30,000 मेगावाट उत्पन्न होने का अनुमान किया था। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा हाइब्रिड अक्षय ऊर्जा पार्क होगा। ये क्या होगा? दुनिया का सबसे बड़ा hybrid, largest hybrid renewable energy park होगा। ओके, वर्ल्ड का, पूरे वर्ल्ड का। ओके, और ये द गुजरात गवर्नमेंट प्रोवाइड एक lakh hectare of wasteland in Kutch और एन एनर्जी पार्क। ओके, ये जो मतलब कि पार्क बनाया जाएगा ना, हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पार्क, वो कहाँ पर बनाया जाएगा? तो हमारे गुजरात में। ओके, याद रखना, आरती मैम के गुजरात में। ओके, <laughs> मतलब कि आरती मैम जहाँ पर रहती है, ओके, उस गुजरात में बनने वाला है। और आरती मैम ना पहले जहाँ पर पीएचडी करती थी, जिस डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पर कच्छ में। ओके, मोस्टली बच्चों को पता है कि मैं पहले वहाँ पर पीएचडी करती थी, फिर थोड़े से इश्यू की वजह से मैंने वहाँ पर रिजाइन दे दिया और दूसरी जगह पर एडमिशन लिया है। ओके, तो कच्छ में एक लाख हेक्टेयर बंजर भूमि प्रदान की है गुजरात सरकार ने इस renew hybrid renewable energy park के लिए। ओके, पार्क पार्क सौर पैनलों और पवन टरबाइनों से 30 गीगावाट बिजली पैदा करेगा। ये जो पूरा एनर्जी पार्क है ना, वो रिन्यूएबल एनर्जी पार्क जो है वो कितना सौर पैनल जो है, ओके, सोलर पैनल है, और साथ ही साथ जो टरबाइन है, पवन टरबाइन, वाइंड, मैंने बोला था ना कि कच्छ के अंदर विंड पावर बहुत सारे लगे हुए हैं। ओके, तो विंड टरबाइन जो है उनसे वो कितना गीगावाट बिजली पैदा करेगा? 30 गीगावाट बिजली पैदा करेगा। ओके, और अप्रैल अप्रैल 2020 में रक्षा मंत्रालय जो है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जिसको बोलते हैं, उन्होंने पार्क के लिए निर्दिष्ट क्षेत्र के बहत्तर हजार छः सौ हेक्टेयर के उपयोग को मंजूरी दे दी है। ओके, क्लियर। तो ये थोड़ा सा था आपके आ, किसके अकॉर्डिंग, ये आपका जो largest integrated solar wind energy park है उसके बारे में। ओके, तो ये इंडिया में आया कि नहीं? गुजरात इंडिया में है कि नहीं? बिल्कुल है। ओके, तो India is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर एट करो। Question number eight assertion reason कह रहा है, असर्शन कह रहा है कि संधारणीय विकास लक्ष्य, अब देखो हिंदी में कैसे कैसे वर्ड डाल देते हैं ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात हो रही है कि उसकी प्राप्ति हेतु एकीकृत प्रयास आवश्यक है, मतलब कि साथ में मिलकर उन टारगेट्स को पूरा करना आवश्यक है। ओके, इंटीग्रेटेड अप्रोच मतलब कि एक होकर हमें प्रयास करने पड़ेंगे, ये आवश्यक है। ओके, तो क्या सही है या गलत है? रीजन कह रहा है कि कई एसडीजी अंतर संबंध है, अंतर संबंध है, ओके। मतलब कि बहुत सारे एस डी जी एस हैं, मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जितने भी हैं वो एक दूसरे से क्या है, इंटरकनेक्टेड है। बताओ एस डी जी एस गोल कितने हैं, इसका आंसर करो, कितने गोल हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके पेपर वन के अंदर, ओके। एस डी जी एस गोल की आ, संख्या बताइए। आई राइट हो, चालू कर दो। ओके, एस डी जी एस गोल की मतलब कि बताओ कितने गोल हैं, बिल्कुल सेवनटीन है ना, सेवनटीन गोल्स है बिल्कुल। अब ये जो गोल है ना वो एक दूसरे से कनेक्टेड है, ओके। एक मतलब देखो जैसे कि गरीबी हो गई, भूखमरी हो गई, तो एक दूसरे से मतलब क्या है, इंटरकनेक्टेड है, ओके। तो ये भी आपका मतलब कि सही है, लेकिन क्या आ, इसका मतलब कि रीजन और जो असर्शन है वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हो रहे हैं, मतलब कि आ, जो यहाँ पर असर्शन बताई गई क्या उसका रीजन ये है कि वो सारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, बताइए। तो बिल्कुल सही है, ओके। यहाँ पर दोनों के दोनों सही है, और आर जो है मतलब रीजन जो है ना वो असर्शन का क्या कर रहे हैं, असर्शन का एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। क्यों? क्योंकि देखो एस डी जी एस जो है मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, बिल्कुल है। तो अगर एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है तो उसको मतलब इंटीग्रेट करके, इंटीग्रेट अप्रोच से हमें उसको प्रयास करना पड़ेगा, ओके, ना कि एक एक गोल को कंप्लीट करना पड़ेगा, साथ ही सबको साथ में ही लेकर चलना पड़ेगा, ओके। जिस तरीके से मान लो कि गुणवत्ता युक्त शिक्षण के अंदर बात की गई, ओके, क्वालिटी एजुकेशन की बात की गई, अब हम क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं तो साथ ही साथ हम एनवायरनमेंट का भी एजुकेशन देने की अभी बात हो रही है, ओके। तो मतलब एक दूसरे के अंदर वो क्या हो गए, इंटरकनेक्टेड हो रहे हैं, है ना। तो इसी वजह से असर्शन रीजन दोनों ही सही है, और रीजन जो है वो असर्शन का एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है, ओके। चले question number nine, question number nine कह रहा है, ये भी असर्शन रीजन है। असर्शन कह रहा है कि मानवता और प्रकृति के अन्योन्य के ने उच्च स्तरीय और विविधतापूर्ण पारिस्थितिक तंत्र को और भी ज्यादा खराब वातावरण में परिवर्तित कर दिया है, क्योंकि धरती के वातावरण में हो रहे अनेक परिवर्तन जो हैं वो कैसे हैं, अपरिवर्तनीय हैं। बताओ इसका आंसर करो। यहाँ पर असर्शन कह रहा है कि जो मानवता और प्रकृति के जो भी अन्योन्य मतलब इंटरेक्शन है उनकी वजह से उच्च स्तरीय मतलब यानी कि highly complex and diverse ecosystem है, ओके, तो वो मतलब कि क्या हो रहा है, मतलब ज़्यादा वातावरण में, खराब वातावरण में वो उन्होंने परिवर्तित कर दिया है, मतलब कि पूरे एनवायरनमेंट को खराब करके रख दिया है। ओके, और उसका रीज़न क्या है कि धरती के वातावरण में हो रहे अनेक जो परिवर्तन है वो कैसे हैं, अपरिवर्तनीय। अपरिवर्तनीय का मतलब क्या होगा बताओ, अपरिवर्तनीय का मतलब क्या होगा? सभी बच्चे आंसर करेंगे। ओके, और वीडियो को लाइक जरूर करना। चलो यस, ओके, तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, दोनों के दोनों सही है। और ए आर जो है ना वो ए की एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है, क्यों भाई देखो यहाँ पर हम जो प्रकृति को मतलब कि हटा हटा कर प्रकृति को डिस्टर्ब कर करके हमने क्या वातावरण को ही खराब कर दिया। अब प्रकृति के तो नियम है, वो तो अपरिवर्तनीय है, है ना, उसके अंदर जो परिवर्तन होता है वो अपरिवर्तनीय होता है, फिर भी हम उसमें परिवर्तन करते रहेंगे करते रहेंगे तो वो मतलब कि हमें भी तो इफेक्ट करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल। ओके, तो इसी वजह से हम पर भी ये वातावरण जो खराब हो रहा है ना, इसी की वजह से हो रहा है। हमने पेड़ों को काटना स्टार्ट कर दिया है ना, हमने ही घरों में रेफ्रिजरेटर लाकर खड़ा कर दिया है ना, हमने ही एसी लगाकर आराम से सोना स्टार्ट कर दिया है ना, हमने ही पॉल्यूशन को बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। अब ये सारी जो चीज़ें हैं वो क्या कर रही है, प्रकृति को नुकसान कर रही है, क्योंकि प्रकृति तो अपरिवर्तनीय है और हम उसको परिवर्तन, उसे चेंज करने की तो पीछे लगे हुए हैं, है ना। तो उसके पीछे लगोगे तो फिर क्या होगा, वो भी तो आपको थप्पड़ मारेगी। आप सामने वाले को थप्पड़ मारने में ही लगे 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 रहे हो, है ना, लेकिन सामने वाला अभी भी आपको कुछ भी नहीं बोलता है, है ना, लेकिन शांत रहा है। वो सोचता है चल उसके जैसा मैं भी बनूंगा तो उसमें और मुझ में क्या फ़र्क होगा, लेकिन कुछ हद तक, है ना, उसकी लिमिट होगी तब तक। अगर वो लिमिट अगर क्रॉस हो गई ना तो सामने वाला भी एक जोर से, इतना जोर से थप्पड़ मारेगा ना, तो आपने चाहे हजार थप्पड़ मारे होंगे ना तो उसके बराबर हो जाएंगे, है ना। बस यही काम प्रकृति के साथ हमने किया है। हमने उसको थप्पड़ मार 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 के इतना थप्पड़ मार दिया कि उसकी मतलब कि हद ही पार कर दी। अब हद पार कर दी ना, तब प्रकृति बोल रही है कि अब अब तुम ठहरो, अब मेरी बारी है, है ना, बारी के बाद बारी। <laughs> <laughs> ओके चलिए, यस, इसी वजह से यहाँ पर दोनों सही है और आर जो है वो एक ही एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। ओके चलिए, ओ यहाँ पर क्या कर दिया मैंने, क्वेश्चन के अंदर आंसर दे दिया, चलिए कोई ना। <laughs> क्वेश्चन नंबर टेन, भारत की कितनी प्रतिशत भूमि पर भूकंप की संभावना है, बताइए। चलिए ये तो बड़ा गजब कर दिया मैंने। <laughs> चलो अर्थक्वेक में अर्थक्वेक की कितनी संभावना रही है हमारी जो भारत की जो भूमि है, ओके मतलब लैंड से, उस पर कितनी मतलब कि अर्थक्वेक की परसेंटेज रही है, बताओ। यहाँ पर आंसर ही आपको सो रहा है, अब आगे तो मैं क्या बोलूँ, इसको अब मैं चेंज तो कर नहीं सकती। ओके चलो, और दूसरे स्लाइड पे आंसर दे दिया, दोनों तरफ आंसर है, चलो कोई ना। ओके तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, 57, ओके माइनस फिफ्टी सेवन परसेंट, माइनस यहाँ पर ये जो है ना मतलब कि 57 जो है यहाँ पर आपका ये ऑफिशियल वेबसाइट पर से लिया हुआ है 58.6%। ओके तो इसके नियरेस्ट वैल्यू अगर कोई भी दे देना तो आपको इसको याद रखना है। ओके तो 58.6% है, तो अगर आपको 59 भी दे सकते हैं, 60 भी दे सकते हैं। ओके तो याद रखना है आपको। ओके तो 58.6% है वो अर्थक्वेक के आ, मतलब की संभावना रही हुई है भारत की भूमि पर। साइक्लोन की संभावना कितनी रही हुई है, 8% रही है। ओके फ्लूइड की कितनी रही है, 12% रही है। लैंडस्लाइड की कितनी रही है, 15%। और ड्रग की जो है ना, ड्रग की मतलब कि 68% रही है। तो ये आपको याद रखना है, ये स्लाइड याद रखना है, क्योंकि आ, आ, इस बार आपको अर्थक्वेक के बारे में पूछा है तो हो सकता है साइक्लोन के बारे में भी पूछ लें, हो सकता है फ्लूइड के बारे में भी पूछ लें, लैंडस्लाइड के बारे में भी पूछ लें, ओके ड्रॉप के बारे में भी पूछ लें। ओके तो आपको ये स्लाइड याद रखनी है। ओके तो first is the correct answer. चलिए question number eleven, question number eleven कह रहा है कि भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना के अंतर्गत कितने मिशन है, बताओ। Climate action plan of government India कितने मतलब कि उसके मिशन है, बताओ। 4 8 12 17। ओके तो आंसर इज द 8। ओके 8 मिशन है। ओके उसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर देखो भारत सरकार ने जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंज पर 8 राष्ट्रीय मिशनों की रूपरेखा तैयार करते हुए 30 जून 2008 को जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना शुरू की थी। ओके मतलब कि एन पी N A P, N A P C C, okay, N A P C C मतलब उसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, national action plan on climate change. Okay, तो याद रखना है, एन से नेशनल, ए से एक्शन, पी से प्लान, ओके, और फिर ऑन आ जाता है, ओके, और क्लाइमेट चेंज, ओके, ये उसका फुल फॉर्म है। तो national action plan on climate change के अंतर्गत, ओके, ये मतलब कि उसकी शुरुआत की थी, एन ए पी सी सी की शुरुआत की थी। ओके, कब की थी? 30 जून 2008 को की गई थी। ओके, अब इसके तहत ना 8 राष्ट्रीय मिशनों की रूपरेखा तैयार की हुई थी। कितने नेशनल मिशन कितने थे? 8। ओके, उनमें से सारे के सारे आपको याद रखने, बिकॉज इस बार एग्जाम में पूछे गए हैं। ओके, तो पहला है नेशनल सोलार मिशन, ओके, फिर दूसरा है national mission for enhance energy efficiency, तीसरा है national mission on sustainable habitat, चौथा है नेशनल वाटर मिशन, पांचवा है national mission for sustaining the Himalaya ecosystem, जो हिमालय को बचाने की बात हो रही थी, है ना, हमने आगे बात की थी। National mission for a green India, फिर national mission for sustainable agriculture, national mission on strategic knowledge for climate change. Okay, ये सारे के सारे क्या हैं, 8 जो नेशनल मिशन रखे गए हैं किसके तहत, एन ए पी सी सी के तहत। ओके, चलिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग मतलब the department of science and technology, ministry of science and technology ने क्या किया है, जलवायु परिवर्तन पर 8 मिशनों में से 2 के समन्वय की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। ओके, उन्होंने 2 अलग से मतलब कि नेशनल मिशन थी उसके समन्वय की जिम्मेदारी भी सौंपी गई थी। ओके ओके, तो यहाँ पर या, ये समझना है आपको, याद रखना है कि 8 मिशन थे और 8 मिशन कौन कौन से थे ये आपको याद रखना है। 2-3 बार अगर आप पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 लगाओ। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार किसी चक्रवाती तूफान की 3 मिनट तक औसत स्थिर पवन गति की रेंज होती है, बताइए। चलिए इसका आंसर करिए। और इसकी साइक्लोन की जो पीडीएफ है ना, मैंने जस्ट अभी अभी मतलब क्लास ये रिकॉर्ड करी ना, उससे पहले पहले ही मैंने टेलीग्राम चैनल पे डाली हुई है। ओके, तो एक बार उसका मतलब स्टडी कर लेना सभी बच्चे।
चलो बताओ। ओके, इसको समझते हैं थोड़ा सा, इसको आपको याद रखना है और आप इसको ना मतलब कि एक नोट में लिख लेना, अभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर अपने नोट के अंदर इसको लिख लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं आपके। ओके, देखो यहाँ पर अगर हम बात करें डिप्रेशन की, तो डिप्रेशन में कितना स्ट्रेंथ होता है विंड का, तो इकतीस से चालीस। ओके, और के एम पी एच और नॉट्स के बारे में अगर आपको पूछा जाता है तो सत्रह से लेकर इक्कीस होता है। ओके, उसके बाद डीप डिप्रेशन की बात करते हैं तो पचास से इकसठ है और twenty eight to thirty three. Okay, और फिर साइक्लोनिक स्टॉर्म की बात है, इससे क्वेश्चन ये साइक्लोनिक स्टॉर्म के बारे में पूछा गया था, तो सिक्सटी टू से लेकर एटी सेवन। ओके, अब यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ रहा था, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा, सिक्सटी थ्री से एटी एट। ओके, एक दो नंबर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ये वाला आंसर आपका सही होगा। और ये मैंने जो लिया ना वो ऑफिशियल वेबसाइट पर से पीडीएफ लेकर आपको बता रही हूँ। ओके, तो सिक्सटी टू से लेकर eighty seven, okay, thirty four to forty seven. Okay, और यहाँ पर उसका दिया हुआ है टू पॉइंट फाइव से लेकर थ्री। ओके, फिर सेवर साइक्लोनिक स्टॉर्म है एटी एट से लेकर one one seven, forty eight to sixty three. Okay, और ये थ्री पॉइंट फाइव। उसके बाद है फाइव नंबर पे वेरी सेवर साइक्लोनिक स्टॉर्म है, वो वन वन एट से लेकर one six seven and six four to ninety. Okay, और इसका जो है वो कितना है, टाइम जो है कितना है, फोर मिनट से लेकर फोर पॉइंट फाइव। ओके, उसके बाद है एक्सट्रीमली सेवर की बात होती है, एक्सट्रीमली सेवर साइक्लोनिक स्टॉर्म की बात हो रही है तो one six eight eight two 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 one और नाइन्टी वन से लेकर वन वन नाइन। ओके, और ये जो है पाँच पॉइंट पाँच, पाँच पॉइंट ज़ीरो से लेकर पाँच से लेकर छः मिनट। ओके, उसके बाद है सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म, तो सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म है वो टू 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 से लेकर आपका क्या है one two zero and more. Okay, उससे ज़्यादा। ओके, और ये जो है वो आपका क्या है, वन टू ज़ीरो क्या है ये वाला। ओके, के एम पी एच जिसको कैनोट्स बोलते हैं। ओके, उसके बारे में ये पूछा गया। ओके, उससे एक सौ बीस से ज़्यादा और दो सौ बाईस से ज़्यादा क्या होता है, स्ट्रेंथ होती है विंड की। ओके, और ये जो है वो क्या है भाई सिक्स पॉइंट फाइव से ज़्यादा मतलब कि ओके, उससे ज़्यादा मिनट हो जाती है तब ये सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म रहता है। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पर आंसर आएगा third is the correct answer. Okay, उसके बाद चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन करो।
स्टेटमेंट दिया है कि पवन फार्म प्राय सुदूर क्षेत्रों में पहाड़ियों के खुले शीर्ष हिस्सों अथवा समुद्र तटों पर स्थापित किए जाते हैं। ओके, और दूसरा स्टेटमेंट है इन सुदूर स्थानों पर पवन गति सतत होती है। बताइए क्या आंसर आएगा, बताइए सभी बच्चे। ओके, तो यहाँ पर स्टेटमेंट इज वन करेक्ट है आपका और स्टेटमेंट टू जो है ना वो इनकरेक्ट है। अब देखो स्टेटमेंट वन तो है ही पहाड़ियों के खुले खुले जहाँ पर जगह होती है ना वहां पर पवन फार्म डाले जाते हैं। ओके, जैसे कि कच्छ, कच्छ के अंदर क्या होती है पता है कि वहां पर पब्लिक बहुत कम रहती है। ओके, क्योंकि वो बंजर भूमि है, बंजर भूमि की वजह से वहां पर पब्लिक जो है वो बहुत ही कम रहती है और वहाँ पर जो आ, मतलब जो उस वहाँ का जो स्थान है वो क्या है, बहुत ही खुला खुला रहते हैं। ओके, तो खुले शीर्ष हिस्सों में ऐसे पवन फार्म जो होते हैं मतलब कि विंड फार्म होते हैं वो लगाए जाते हैं। ओके, तो पहला वाला स्टेटमेंट तो सही था, लेकिन दूसरा में दूसरे में क्या कह रहा है कि गति सतत होती है, गति सतत नहीं लेकिन तेज होती है वहां पर, क्योंकि बीच में कुछ आता नहीं है ना, खुले रहते हैं तो जो मतलब क्या है विंड जो है ना वो तेज चलती रहती है, है ना। अगर आप जाओगे पहाड़ी पर, अगर आप जाके देखना वहां पर आपको बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगेगी, वहां पर आपको इतना ठंडा ठंडा सा महसूस होगा और इतना मतलब कि तेज हवा चलती होगी। अभी अभी जस्ट मैं ना पाँच दिन पहले ही अंबाजी गई थी। ओके, अंबाजी पाँच दिन नहीं सात दिन पहले, तो अंबाजी का जो मतलब पहाड़ है ना वहां पर हम खड़े रहे ना तो चाय का जो कप था ना <laughs> वो भी मतलब कि हाथ में से <laughs> मतलब क्या है भाई दूर दूर चला गया। ओके, क्यों? क्योंकि वो पवन ही इतनी तेजी से आ रहा था, उसी वजह से वो चाय का कप भी मतलब वो उड़ने लगा। ओके, तो ये वाली बात है। ओके, वहां पर जो मतलब जो विंड की जो गति होती है ना वो स्पीडली होती है। ओके, तो स्टेटमेंट टू आपका इनकरेक्ट है और स्टेटमेंट वन क्या है आपका सही है। क्लियर? चलिए उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं। तो यहाँ पर असर्शन रीजन है। असर्शन कह रहा है नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से विद्युत उत्पादन करने में उसका पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। मतलब कि अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करके अगर हम हम उसका यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी अगर प्रोड्यूस कर रहे हैं, ओके, तो उसका मतलब एनवायरमेंटल इम्पैक्ट नहीं होता है, ये कहा जा रहा है। क्योंकि रीज़न कह रहा है क्योंकि रिन्यूएबल जो एनर्जी है उसके जो रिसोर्सेज है, उसके जो सोर्सेज हैं, उसके दहन दोहन से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का कोई शुद्ध उत्सर्जन नहीं होता है, मतलब नेट एमिशन जो है, ओके, नेट एमिशन जो है कार्बन का वो नहीं होता है। बताइए इसका आंसर करिए सभी बच्चे। ओके, तो यहाँ पर देखो असर्शन जो है ना वो आपका गलत है और आपका जो रीज़न है ना वो सही है। स्टेटमेंट के रूप में दोनों को देखते हैं तो असर्शन आपका गलत है और रीज़न जो है ना वो सही है, लेकिन असर्शन रीज़न के कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो असर्शन सही नहीं है। ओके, तो रीज़न की तो बात नहीं आएगी, लेकिन स्टेटमेंट के रूप में भी तो हम देख सकते हैं ना, तो मतलब कारण जो दिया है ना वो तो सही है, लेकिन यहाँ पर जो अभिकथन किया गया है ना इस कारण का वो गलत है। ओके, समझ आया? ओके, तो यहाँ पर देखते हैं कि यह भी प्रदूषण उत्पन्न करता है। रिन्यूएबल एनर्जी जो है ना वो क्या करता है, पॉल्यूशन को तो वो भी मतलब जनरेट करता है। नवीकरणीय ऊर्जा जीवाश्म ईंधन की तुलना में उत्सर्जन के लिए एक बेहतर विकल्प हो सकता है। ओके, मतलब कि हम जो जैसे कि हम लकड़ियाँ जलाते हैं, ओके, गोबर को जलाते हैं, तो उसकी उसका उसकी तुलना में ये मतलब कि जो प्रदूषण फैला रहा है वो कम फैला रहा है। ओके, तो उसके विकल्प, उसके मतलब ये उसका विकल्प हो सकता है कि चलो कोल अब ख़त्म होने आई है ना, तो उसके विकल्प में हम सारी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसका यूज़ कर सकते हैं ना। लेकिन प्रदूषण से पूरी तरह मुक्त नहीं होता है। ओके, कुछ ऐसे भी रिन्यूएबल एनर्जी हैं, ओके, जिसके निर्माण प्रक्रिया हवा में पार्टिकुलेट जैसे कि ग्रीन हाउस गैसों का क्या करती है, उत्सर्जन करती है, कार्बन डाइऑक्साइड या इससे भी बदतर मीथेन जिसको बोला जाता है, तो इन सभी का भी वो क्या करती है, उत्सर्जन करती है, थोड़ी से प्रमाण में भी करती तो है। ओके, यह आंशिक रूप से है क्योंकि नवीकरणीय ऊर्जा के लिए आवश्यक संसाधन जीवाश्म ईंधन का उपयोग करके बनाए जाते हैं। ओके, मतलब कि हम जो रिन्यूएबल एनर्जी का के लिए जो संसाधन बना रहे हैं, रिसोर्सेज बना रहे हैं, ओके, वो किससे बनते हैं, वो जीवाश्म ईंधन का उपयोग करके बनाए जाते हैं। इसी वजह से यहाँ पर हम ये तो नहीं कह सकते कि पूरी तरह से ये मतलब कि पॉल्यूशन नहीं कर रही है, ये हम नहीं कह सकते। ओके, इसी वजह से आपका जो असर्शन है वो गलत है। ओके, इसका इफेक्ट तो एनवायरनमेंट पर पड़ेगा ही पड़ेगा, लेकिन कम पड़ेगा। जो नॉन रिन्यूएबल जो हमारी एनर्जी है, ओके, जैसे कि जीवाश्म है, ओके, उसका जो इफेक्ट पड़ रहा है ना उसकी तुलना में कम पड़ेगा। ओके, तो ये वाला पहला वाला असर्शन गलत है, लेकिन आपका रीजन क्या है, सही है। ओके ओके, अब लास्ट क्वेश्चन है आज का, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि किस वायु प्रदूषक के मामले में बीजिंग सर्वाधिक संगत स्वास्थ्य संबंधी प्रभाव है। ओके, बीजिंग जिसको बोलते हैं वो सबसे ज्यादा हेल्थ से इफेक्टेड एक एयर पॉल्यूलेंट है। ओके, पॉल्यूटेंट है। बताइए किस वायु से, किस वायु से संबंधित है, बताओ ऐसा कौन सा वायु है? वीजिंग का मतलब क्या होता है पता है? जो मतलब कि हमें ना साँसें लेने में तकलीफ पड़ती है, मतलब कि साँसें लेने में दिक्कतें आती है। ओके, तो वहां पर क्या होती है, अंदर से घर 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 ऐसी आवाज आती है, पता है? कभी कभी छोटे बच्चे होते हैं ना तो उनको सांस लेने में दिक्कतें आती है ना, तो उसके अंदर से मतलब ऐसी आवाजें निकलती है, घर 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 ऐसी आवाजें निकलती है ना, तो उसी को बोलते हैं वीजिंग। क्या बोलते हैं? वीजिंग बोलती है। ऐसी जो आवाजें आती है सांस लेने में दिक्कतें आती है, इसकी वजह से ये मतलब कि सा, सांसों के साथ साथ ऐसी आवाज भी आती है, है ना, उसी को बोलते हैं वीजिंग। ओके, तो ये वीजिंग जो है ना वो कौन से आ, मतलब कि एयर पॉल्यूटेंट है जिसकी वजह से ये होता है, बताइए। यस, तो यहाँ पर आएगा सल्फर डाइऑक्साइड। क्या आएगा? सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से क्या होगी, वीजिंग जैसी जो स्वास्थ्य संबंधित मतलब कि ये मतलब बीमारी है, है ना, तो वो होती है। क्लियर? I hope यहाँ पर आपको क्लियर हुआ होगा और आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी, बहुत कुछ जानने को भी मिला होगा। ओके, अगर आपको अच्छी क्लास लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाना है और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो और उसको भी बोला करो कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखे। ओके, तो चले दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर यू, जय श्री कृष्णा।